चैनल को लाइक करे और सब्सक्राइब करे बारीज से आदा दर्जन ग्रामों का टूटा शंपर्क उफना थे नाले को पार कर रहे बच्चे लांजी शेत्र में बारीज के चलते लांजी से कोश्मारा के बीच नाले में आई बार लगबक आदा दर्जन से अधीक ग्रामों के बीच संपर्क टूट गया है जिससे बच्चो और ग्रामीन उफनाते नाले को पार करते वे दिखाई दे रहे हैं हलांकि नाले में बार की जानकारी लगते ही प्रशासन ने यहां पुलीस कर्वियों सहित SDRF की टीम को तैनात कर दिया है ग्रामीनों ने बताए कि तेजी से नाले का जलिस्तर भी बढ़ रहा है वहीं कभी कभी तो करीब 20-25 दिनों तक शम पर तूट जाता है वहीं लंबे शमे से नाले में उच्ची स्त्री पूल निर्मान की मांग को लेकर प्रशासन और विदायक से करते आरा है बावजूद इसके अभी तक उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई है जिसके चलते इसकुली छात्रों के साथ साथ गाव वाले भी जान जोकी में डालकर इस नाले को पार करने के लिए मजबूर है प्रशासन से ग्रामिनों ने गौहर लगाई है कि जल्द से जल्द उचेस्त्री पूल का निर्मान कराया जाए लांजी से पवन का स्यव जो पाउनी खुल्म और अपना लांजी तक जाओ अच्छा यह जो है इसके उपर मुच्यस्त्री पूल की कभी मांग नहीं किया आप लोगों ने बहुत पहले किया सरपंज नहीं था उसके पहले भी दो-चार बार मैंने किया हूँ इसका वीडियो बना किया हूँ अभी आ बहुत जल्ड इसके उपर में पूल बनना चाहिए यह आप ग्रामीनों के तरफ से मांग करते हैं जी जी सभी ग्रामीनों के तरफ से मायंग करते हैं कि बहुत जल्दे पुल बनना चाहिए जैसे ही इस घटना की जानकारी प्राफ हुई तो ततकाल हमारे पास जो सब्सक्राइब की तीम रहती है उनके से पुलो आमोप्रेस्टन पर भेला गया जिससे इस्तिती से परचित हो सके और चुकी पुलिया डूर गई है नीचे से ड्रैनेजन पाइपना होने के कारवा पानी रुका गया था तो दो तरफ दो दो सेंकों को खड़ा करा दिया गया जिससे आवगाम का उस पुल्पत से प्रतिबंद्यत कर दिया गया है साथ ही चुकी उसमें कोई पुलिया वगेरा नहीं है तो इसके लिए महाप्रवंद्धा प्रधानमंदी ग्रामस्वाट को पत्र के माध्यम से सुचित किया जाएगा कि उसमें पुलिया का जर्मा कर द जलापर शासन का उबद करा जाएगा साथ ही इस लिए दिया के माध्यम से विसूचना करते हैं कि जनपर्वत में दिभी इस वामले को संयान में और शासन इस्ता को बाद करके खुलिया माल की जर्मा को प्र्यास करें कि ए ओ आप देख रहे हैं माला खट खबर बार